एक तरफ भाजपा किसानों को क्रशी विधायक के लिए जागरुक कर रही है तो दूसरी तरफ इसे लेकर सियासत गर्माने लगी है कॉंग्रेस ने भाजपा पर निशाना साधा है और इसे कट पुतली का खेल बताया है देखे इस रिपॉर्ट में किसानों को जागरुक करने के लिए मद्रप्रदेश में भाजपा के दिगज-णेता मैडान में उतर चुके हैं जगा जगा जहां किसान सम्मेलन कीए जा रहे हैं वही सियम शिवराज सिंग चौहान ने किसानों के खातों में राशी डालने की सौगात भी दी है इससे लेकर कॉंग्रिस नेदा भी सक्रिय हुए हैं और भाजपा पर निशाना साथ रहे हैं और ट्वीट भी कर रहे हैं कॉंग्रिस विधायक लक्षमर सिंग ने किसान सम्मेलन को लेकर ट्वीट किया उनकी माने तो भाजपाक किसान विरोधी है और कटपुतली का नाच दिखा रही है किसान बिल में दम होता तो लाखों किसान सड़क पर नहीं उतरते देखिए ऐसा है कि मैंने आज ट्वीट भी किया है कि जब आईटी का युग नहीं था तो ये कटपुतली का नाच एक आदमी कराता था उसके दोर सब हाथ में उती थी और नाच कराता था तो यह आंदोलन होरा है भाती जन्ता पार्टी का किसान बिल के समर्थन में जो एक्चिली किसान विरोधी है ये वो ही है कटपुतली का नाच एक आदमी के हाथ में डोर है यह लोग सब अगर ये किसान बिल में कोई दम होता तो लाखों किसान इस ठंड में सड़क पे नहीं उतरते कॉंग्रिस तो आंदोलन करेगी लेकिन हम चाहते हैं किसान स्वेम करें ये तो फिर ये कहेंगे कि राजनेतिक है आप भड़का रहे हो किसानों को तो हम इntजार कर रहे हैं और कॉंग्रिस खड़ी है किसानों के साथ हम भी अपनी रूप रेखा बना रहे हैं और हम चाहते हैं कि kun Devite खुद निकले और निखल के फिर इनको बताएं अपनी ताकत है और और ऐसा होगा ऐसा होगा यह मदारी का खेल है यह जो कर रहे हैं किसान विरोधी बिल लाके और जबरदस्ती मनवा रहे हैं कि नहीं बोलो रहा ठीक है शिवराज सिंग भाशन में बोलता क्यों हाथ उठाओ सही है कि नहीं बोलो सही है खुद कह रहा है जबरदस्ती हात उठवा रहे हैं उन्हीं के द्वारा प्रायोजित भीड़ है उनके करमचारी अधिकारी भीड़ी खट्टी कर लेते हैं कुछ लोब लालज देके और उनसे हात उठवा लेते हैं यह कोई तरीका नहीं है इस मामले में कॉंग्रेस के मीडिया समन्वियक नरेंद्र सलूजा ने सीम शिवराज सिंग चोहान पर निशाना साधा सीम द्वारा किसानों को राशी बातने के मामले में कहा कि सीम किसानों के खातों में इतने रुपे डाल चुके हैं कि किसानों को अडारी अंबानी के पास लेना चाहिए जबकि इस्तिती कुछ और ही है वह किसानों के पास पैसे नहीं है। दुखी है खाने को पैसे नहीं है सड़कों पर बरबाद हो रहा है खेती घाटे का दंदा बन चुका है और शिवराज जी का तो मुझ चलता है किसान के खाते में रुपी आता नहीं सिर्फ बाते हैं आप लोग स्वयम बुद्धी जी भी हैं समझदार हैं आप तीनों कानूर का अध्यन करने हैं उसके बाद सब पता चल जाएगा कि मोधी इस देश में फूमजी पतियों को के सामने गिर्वी रखना चाहते हैं इस मुल्क को किसानों की जो सबसे बड़ी तादाद इस मुल्क में है उनके जमीनों को शीन कर कार्पुडर को देना चाहते हैं आवस्यक वस्तद्रियम में संसोदनकर के जमाँ खोली को बड़ाबा देने का काम किया है और किसानों को बरबात किया है पूरे बिश्वें इस विवस्ता में फ्रांस में आज किवाद 3% किसान बचा है अमेर काम है किवाद 2% किसान सेज रहे गया इनी कानुन के ताहित इसलिए वह किसानों की मोधी भारती जनता पार्टी करना चाहती है और जो हालत आज जियों ने की है रिलाइंस कंपनी ने पहले मुफ्त में दिये उसके बाद आज जियों ने जो 300 रुपए में 90 दिन की सुबदा हमारे भूकताओं के मिलती थी वो गुरोंने करीब 59 रुपए में 84 दि कि कर्दी दुगना बसूल कर रहा है सब कंपनियां घाटे में चले गई कर्जे में डूब गई और अब रिलाइंस के लिए जंदा है वही मोधी अवाडानी जैसे तमाम पूजी पतियों के सब समपना चाहती है इसकी मैं भूर निंदा करता हूं कांग्रेस पार्टी नहीं सबी विपक्षी दल और हिंदुस्तान का किसान देखा जाये तो कॉंग्रेस ने भाचपा के किसान सम्मेलन को कटपुतली का नाच बताया है ब्यूरो रिपोर्ट MP न्यूस भोपाल